नमस्कार आप देख रहें न्यूस वाल इलिया आपके साथ मैं हूं काजो उनरायन श्रावस्ती में भाई ने बहन की हत्या कर शफ को आंगर महीर अपना दिया जुसकी वजह से पूरे गाउं में हडका मचा हुआ है ग्रामों की शिकायत पर पुलिस हरकत में आई है खुदाई कराकर शफ को बहा निकारा गया ओनर किरिंग में हत्या किये जाने का शक बताया जा रहा है फरंसिक टीम ने भी मौके से साक्षे जुटाई है शफ को पोस्मार्थम के लिए भेज दिया है जाट शुरू कर दी गई है वर्तका के भाई की विरोध मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है पोस्मार्थम रिपोर्ट से मौत के कारणों का खुलासा होगा सिर्सिया थारशित्र के बढ़का धर्मानतुपुर गाउं की पूरी खटना बताई चारी है तो शाबस्ती का एकुरा भाबला है तो ग्रामनों ने सुचना पोलिस को दी पोलिस मौके पर पहुँचे और साक्षी जिटाने में जुटी हुई है तो मजिस्ट्रेट की मौदूद्की में खुदाई कराई गई है शब को बहाँ निकाला गया है पोस्मार्तम के लिए भेज़ दिया गया है पोस्मार्तम के बाद ही क्या सच आप आएगा ओनर किली का शक यहाँ पर जिटाई जा रहा है तो मौत्का के भाई की विरूद भी मुकद्मादर्च कर लिया गया है सिर्सिया धानाश्यत्र के बढ़का धर्मान्तपुर गाउं के पूरी घटना बताई जा रही है तो शावस्ति में एक भाई ही अपनी बहन का हत्यारा बन गया है हत्या करके शव को आंगन में ही दफना दिया आसपास के लोगों को शक हुआ तो उन्होंने पुलिस को सुचना दी पुलिस मौके पर पहुँची जिसके बाद खुदाई कराई गई खुदाई कराने के बाद शव को बहार निकाल लिया गया है आखिर भाई ने अपनी ही बेन को क्यों मारा है इसके पीछे की क्या वज़ा है ये अब तक साफ नहीं हो पाया है लेकिन इस घटना से पूरे इलाके में देहशत का महौल जरूर बना हुआ है तो श्रावस्ति के सिर्सिया थानश्यत्र के बढ़का धर्मादपुर गाउं की पूरी घटना बताई जा रही है और इसी कबर पर जादा अपडेट के लिए मेरे सही होगी सुरुप्रकाश मेरे साथ जड़ गए है सुरुप्रकाश कि आप कुछ अपडेट मिल पा रहा है इस पूरे मामने पर क्या खुलासा हो पाया है कि आखिर एक भाई नहीं अपनी बहन को बहुत के घाज क्यों उता रहा इसके लिए भाई को बात करना उसका पसंद नहीं या उन्होंने मना किया इसके लिए भाई वहन में बिवाद भी हुआ था और कुछी दिनों के बाद विवाद के चलते बहन ने आत्मस्या कर ली इसके स्थाव को परजनों ने अपने ही घर में गड़े खोद कर दफना दिया था तो वही अस्था ग्रामीडों के सूजना पर सान्य पुलिस मौकर पर कहुंची और स्थाव को कबर से बाहर निकुरा कर पोस्मास्टम के लिए बेजा गया है पोस्मास्टम रिपोर्ट आने के बाद इस बात की जानकारी कैसे हुई क्या किसे ने देखा या किसी को शक हुआ आग्डा जिन बिदने के बाद जब वो लल्की गाओं में कहीं किसी के पाद नजन नहीं आए तो वहां के जो चोकीडार होते हैं गराम पंचायतों मिंद्यों से चोकीडार होते हैं प्लिजी वाके उन्होंने इस ममले की सूचना जी गराम बिड़ों के मादन से उसको अब भी कहीं न कहीं हो रही है और शावस्ति के जो मामला है ये भी कहीं न कहीं उसी तरह का प्रतीत हो रहा है पुलिस इस पूरे मामले पर क्या कुछ कह रही है और इस भाई को रहा है पूरे मामला है जो भी इसके मामले के दोती होंगे उन्हें चेह लाफ पस्त्त कर्वाई की जाएगी तो श्रावस्ति का एक पूरा मामला है जहां पर इस घटना ने पूरे इलाकों को दहला दिया है बताए जा रहा है कि भाई नहीं अपनी सगी बेहन को मौत के खाट उतार दिया और क्लिन के घटना फिलाल बताई जा रही है हाला कि पुलिस का कहना है कि शब को पोस्मार्टम के लिए पेजा है आगे की कारवाई भी की जा रही है मौ hypnot के चलते जा जा eigenlijk 122 पर टाना फोम गॉर्ण को गोली मारतीक एई हालत गंभीर बताई जा दिजीजे संचालक ने सदर कोतवाली शितर में डायल 112 पर टाना फोम गॉली को मारी है गोली बाराई लगने कॉलिज रेफर कर दिया डैलेक सुबारा पर तैनाद गार की गोली लगने की सूशना पर गटना स्थाल पर पहुंचे एस पे सई जिले के अनने पुलिस सदिकारी लाका पुलिस से घतना के बाद उंगार को गोली मारने वाले आरोपियों की तलाश में दबिश देना शुरू कर दिया है कोतवाली हातरस गेट शित्र के महला अलगर्जी नगला की पूरी घतना बताये जा रहे हैं हाला की अब तक आरोपिय पुलिस की गिरभ से बाहर बताये जा रहे हैं देर शाम की घतना बताये जा रही है जहांपर कुछ आपसी रंजिश थी और आपसी रंजिश क और बताइए जा रहा है कि DJ संचारा के कोई जिसने ये गोली चलाई है हला कि वो अभी फरार है उसके साथी मिलताई जा रही है उसको लेकर एक टीम भी बना दी गयी है तीम अलग अलग जगाओं पर दबिश दे रही है लेकिन अब तक इस पूरे मामले का खुलासा नहीं हो पाया है ना ही आरोपियों की गिरफतारी हो पाई है कोतवाली हात्रस गेट शित्र के मुहला अलगर्जी नगला के पूरी घटना बताई जा रही है साले लेकर आए घाल व्यक्ति में अपना नाम योगेस्पुत्र जौला प्रिसाथ निवासी बजारी थाना सास में बताया है तथा यह भी बताया है को होंगाड में नोकरी करता है तथा अजे डीजे वाले जो कि नगला गर्जी में रहने वाला उसके पास गया था उसमें उसको गोली मारी है इन लोगों का पूर्ण में एक महला को लेकर ब्रवाद हो गया था अजे आज उसके पास गया था उससी समय उसको गोली मारी है यहाँ समुन में पुलिस द्वारा तह्रीक अगर पैर मैंने करवा इक जाला इनकी गिरबतारी कब तक हो पाएगी और पुरानी रंजिश क्या थी? इसे घायल पर जरी मोकी पर पहुंची पुलिस उसे अस्पतार लेकर गई वहां जॉक्तरों दोरा उसे गंबीर हालत में देखते हुआ लीगर रेपर कर दिया है और मामले की चांच में सियो सिटी मौलोस कुमार सर्माद वारा कहना है कि मामले में दविस दी जा रही हैं और प्रोण की आरूपी को गरभतार किया जाएगा बिलकुल और इसमST कितने आरूपी बनाए गए है और जो हूम-गार्ड है उसकी हालत क्या बटाई जा रही है और जो हम गार्ड के परीजन है उनका क्या कुछ कहना है कितने सालों से परानी रंजिश चली आ रही थी कैसे पहले कोई धंकी कुछ ऐसा मामला सामने आया है नहीं पंचलों ने कोई अरूप या वू लगाया है निकिल पुलिस के वारा जो बताया गटना की जानकारी जो हमगार ने दिया है उसके फुरूर यह पता लगता है कि केवल एक ही आदमी था अजय डीजे वाला उसी ने होमगारी उपर गोली चलाई है चीक है शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचारे के लिए तो हात्रस का यह पूरा मामला बताया जा रहा है जोहां पर आपसी रंजिश में 112 पर तैनाद होमगार को गो पूजे संचालक है वहीं संबल में बड़ा हादसा होने से टला है कावडियों का जथा निकालने के दौरान बिजली का खंबा तूट गया विद्ध फॉल्ड के साथ अच्छानक बिजली का खंबा तूटा हादसे में सदर इंस्पेक्टर ओंकार सिंग बाल-बाल बच रहे हैं मौके पर अफ़त अफरी का महौल देखने के लिए मिला पुलिस पल के साथ इंस्पेक्टर यहां पर गश्ट कर रहे थे सूश्रा मिलने पर एसपी चक्रेश मिश्र साइथ पुलिस के अफसर मौके पर पहुंचे टुटा हमबा और फाल्ट होने से बिजली आपूर्ती पूरी तरह से ठप हो गई सदर कोतवाली शित्र के आरे समाज रोट का यह पूरा मामला बताया जा रहा है तो संभल की तस्वीरे आप देख रहे हैं बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो कावड लेकर लोग निकल रहे थे उनका जथा यहां से निकल रहा था तभी अचानक जो पिजली का खंबा है वो तूट किया और जिसकी वजह से फॉल्ट हुआ फॉल्ट होने के बाद विजली का खंबा नीचे गिरा इस हाथसे में सदर इंस्पेक्टर उंकार सिंग बाल बाल बच्चे हैं जिसकी वजह से मौके पर अफ़त अफ्रीका महौल पी देखा गया पुलिस बल के साथ वो लगतार गश्ट कर रहे थे ताके कावडियों को किस इसी तरह के कोई परिशानी नहों सुष्णा मिलने पर इस पी चक्रेश मिश्वा भी फुलिस अफ्सरों के साथ मौके पर पहुंच गए हैं फॉल्ट होनी की वजह से बिच्टी आपूर्ती भी पूरी तरह से ठप बताई जा रही है और इसी खबर पर जाद अपडेट के लिए मेरे से योगी प्रदीप मेरे साथ पोल नाइन पर जुड़ गए हैं प्रदीप क्या कुछ जानकारी मिल रही है इस पूरी खबर पर पर जानके बार करेंगे अपर जानकारी मिल खुड़ प्रदीप कर रहे हैं और फॉट पर जब गरता है तो वह उसके परवार से घिरता है बिजली आपूर्ती पूरी तरह से बादित रही है क्या अब वापस लोगों को जो बिजली आपूर्ती है वो पूरी की गई है या फिर अभी भी लोग अंधेरे में हैं और जो यहां पर इंस्पेक्टर बताए जा रहे हैं उमकार सिंग उनकी हालत ठीक है पांच काश्टेबिल ओर्टे उनके साथ जो बश्क्रिक कर रहे थे जो सुष्टा दे रहे थे जिए जट्थे को उसी सुष्टा के लिए च्ट्रियों पड़ता है वो एकम सा च्ट्र पड़ता है इसमें अधिस नंचा पुलिस पोस्ट लगाए गया था उसके बाद जब खं बाद जो है उसके बाद जो है उसके बाद जो है जिसमें सदर इंस्पेक्टर बाल बचते हुए नजर आए एटा मैडिकल कॉलेज के नेतर चिकिस्ता विभाग पूरी तरह से अवैद वसूली का अड़ावन गया है बड़ी जानकारी मिल रही है नेतर चिकिसक सोहनलाल खुद ड्राविंग लाइसेंस पर रिपोर्ट लगाने के नाम पर अवैद वसूली करते हुए क्यामरे में कैद हुए है क्यामरे में रिश्वत लेते हुए ये डॉक्टर सोहनलाल आपको नजर आ रहे है पहने भी कई बार भस्ट चार की खबरे नेतर विभाग से आ चुकी है आखिर ऐसे भस्ट लोगों के खिलाफ क्यों ठोस कारवाई नहीं हो रही है ये बड़ा सवाल है एटा मालिकल कॉलेज के नेतर विभाग रूम नंबर वन का इपूरा मामला बताय जा रहा है तो एटा के तस्वीरे आप देखेंगे रिश्वत लेते हुए जो डॉक्टर है जो चिकिस्सक है सोहनलाल वो कैमरे में कैद हो गए है लाइसेंस देने को नाम पर अवैद वसूली की जा रही है और अवैद वसूली करते हुए वहाँ पर खड़े किसी व्यक्ति ने ये पूरा वाक्या कैमरे में कैद कर लिया और अब ये तेजी के साथ वारल हो रहा है हालाकि ये पहला मामला नहीं है से पहले भी स्थरा के आरोप उन पर लग चुके हैं भस्ट अचार के खबरे नेतर विभाग दो सामने आ चुकी है लेकिन ऐसे भस्टों के खलाफ ठोस कारवाई कब होगी इसका इंतिजार लगातार किया जा रहा है एटा मालिकल कॉलेज के नेतर विभाग रूम नंबर बन का इपूरा मामला सरोवर नगरी नैनिताल में एक बैठक का आउजिन किया गया है बैठक के दक्षता जिलादिकारी धीरसिंग का प्रयाल ने की है बैठक में राज्य में प्रतिबन्धे सिंगल यूज प्लास्टिक हुथपादों की प्रभावी नियंतरण के संबंद में विस्तिस्ट चर्चा के गई बता दे कि यहाँ पर जिलादिकारी ने सभी इतिकारी को निर्णेश दिये हैं निताल के सभी कारले को प्लास्टिक नुक्त बनाने और अपने अपने स्थ से आम लोगों कुछ जाक्रू करने के लिए अभियान भी चलाना सुनुश्रित किया गया है साथ ही सिंगल यूज प्लास्टिक से होनी वारे नुकसानों के बारे में लोगों कुछ जाकू करना भी सुनश्रित करने की बात यहाँ पर कही गई है और इसी गबर पर जादा अपडेट के लिए मेरे से योगे रिशब मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है ललित क्या कुछ जानकारी मिल रही है देखा जाए तो नैनी ताल में लगातार जो जिलादिकारी है दीर सिंग गब्रियाल वो सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर बहुत जादा सक्त दजरा रहे लगातार बैटके हो रहे हैं और एक और बैटक हुई है लोगों किस तरह से जागूर किया जा रहा है क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी चाहे वो किराना स्टोर हो या कोई वैसा बैटक है ठेला हो या दुकान हो छोटी वहां पर लोग खुद ही जो ग्रहा कोते हो खुद ही पॉलतिन मांगते हैं कि हमें पॉलतिन देदीजी हम अपने हमें अपना समान इसमें रखना है तो उनको किस तरह से जागूर किया जाए इसको लेकर क्या पूरी यहां पर रूपरेखा त अगर देखा जाए तो अगर देखा जाए तो जिला दिकारी पूरी तरह से सक्त नजार आ रहे हैं सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर लगातार बैटके कर रहे हैं और दिकारीों को भी निर्देश देए जा रहे हैं और उसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बने रहें नीस्वल इंडिया के साथ